हे गाईज, वेलकम बेक टो माई चनल, आपको मैं एक फीचर के बारे में बताने वाला हूँ, जिनके पास भी 20 मैनुफेक्चरड टाड़ा अल्ट्रोज है, जिनके में भी टचस्क्रीन एवलेबल है, जिनके पास भी कारे टचस्क्रीन जिसमें अल्ट्रोज में है, तो उसमे एक्जम प्लस जस्ट बेस की उपर वाली, एक्जम प्लस, तो अब देखते हैं अपन अंदर चलके, ठीक है, अब आपन आ चुके है, एक्जम प्लस वेरेंट के अंदर, यह लेटेस्ट है, वेरेंट मतलब अभी मैनुफेक्चरड है, 21 का है, तो आप देख सकते हैं, मैं से 2020 की है, मैनुफेक्चर, टाडा अल्ट्रो, जिस में टाजी स्क्रीन मिलता है, उनमें भी अपडेट मिलेगा, फीचर में, उनके सर्विस सेंटर वाले करके देंगे, यह देखे, वाट 3 वर्ट्स मिलेगा आपको, and one more feature, डूडल, and यह drive next, तो इस वीडियो में, मैं आपको drive next के बारे मैं बताने वाला हूँ, drive next आप जैसी open करेंगे, तो इस feature के बारे मुझे काफियाच सही लगा, because आप इसमें देख सकते हैं, आपकी driving की उपर जैसे current है, मैं trip A का लगाता हूँ, यहां से आप change कर सकते हैं, trip A, trip B, जो भी आप trip preset करके travel करते हैं, तो trip A जैसी की है तो आप देख सकते हैं, आपको distance traveled 13.8 km, average feel economy 8 km per liter का दिया है, and efficiency 5 by 5 दिया, आपको rating मतलब आपकी driving skills इस पर depend रहेंगी, आपकी driving skills की उपर यह score देगा, तो आप देख सकते हैं, जैसे driving हो गई 4.9, safety 4 by 5, देखते हैं क्या चीज़ था, seatbelt utilization कम था, इसलिए, over speeding तो 0% थी, harsh acceleration, जो भी मतलब मैं showroom में हो actually, तो मैं showroom से video बना रहा हूँ, तो यहां तो आपको पता ही कैसे car चलाते होंगे, तो harsh acceleration आप देख सकते हैं, 85 बार किया गया है, and harsh brake 4, 4 बार, तो उसके कारणी है, safety में थोड़ा 4 by 5 आपको rating दिया, अगर आप अच्छे से safely चलाएंगे, तो आप 5 by 5 score करना, तो इसमें यह मज़ा आएगा, आप देख सकते हैं, आपको दिखाता हूँ, efficiency में, total overall rating जो है, trip एकी वो है, 4.7 by 5, तो आप efficiency देख सकते हैं, यह 5 by 5 दिया है, इसमें, trip duration आप देख सकते हैं, 2 घंटा 4 मिनट, average fuel economy 8 km per liter, engine idle type, आप देख सकते हैं, 54 मिनट के लिए आइडल पर खड़ा था यह, और उसके नीचे आप देख सकते हैं, average speed 6.53 km per hour की, यह देख सकते हैं, top speed आप देख सकते हैं, 96, proper gear utilization आप देख सकते हैं, 94.36, and average acceleration देख सकते हैं, यह सब, आपको इसमें सब चीज़ दिखा देगा, तो इसमें यह safety में, 4 by 5 दिया आपको, जिस साब से आप चलाएंगे, जिस साब से आप safe rocking car को, जिस साब से seatbelt लगाएंगे, harsh acceleration करेंगे, उसके आपको score देगा, over speeding, तो यह overall score आपको दिखाएगा, trip A, trip B, and overall, आप देख सकते हैं, so guys, यह था एक छोटा से वीडियो, इसके बारे में, drive next के बारे में, जो यह feature आपको new, update में मिलने वाला है, जिनके पास भी 20 manufactured car है, उनमें मिले गए, so guys, मिलते हैं, next वीडियो में, till then, please subscribe my channel,